जी नमस्कार, CREATORSSUPER30 में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने बाइनोमियल में देखा, पार्ट वन में आपने देखा पास्कल ट्रायंगल को, पार्ट टू में देखा एक्सपेंड को, पार्ट थर्ड में देखा जनरल टर्म, स्टार्टिंग से एंडिंग से और मिडिल टर्म को देखा। आज जो हमको बारी है वह कोफिशिएंट की बारी है, कोफिशिएंट निकालने की बारी है। और इससे आईआईटी ने बहुत बार क्वेश्चन पूछा है। कोफिशिएंट के बारे में हम सीखेंगे कि कोफिशिएंट कैसे निकालते हैं। अरे बाइनोमियल का छोड़िए, मल्टीनोमियल का कोफिशिएंट सीख जाएंगे। तो कोफिशिएंट वर्ड है क्या, पहले ये बात को सीखना है। और पार्ट सिक्स में हम यही लेके आए, सॉरी पार्ट फोर में लेके यही आए। तो कोफिशिएंट क्या होता है पहले ये बात को सीखेंगे। यहां पर देखिए ए प्लस बी के पावर तेरह है, और कोई विद्यार्थी आपको पूछ दे कि सर इसकी कोफिशिएंट क्या होगा, तो एक सिंपल सी बात है, आपका छह सात तेरह फैक्टोरियल हो गया, ये छह बार रिपीट करेगा, ये सात बार रिपीट करेगा, आपका फैक्टोरियल की बात हो गई। क्या आप सोच सकते हैं कि ए प्लस बी के होल पावर एट है और यहां पर कोई कोफिशिएंट पूछ दे ए के पावर तीन और बी के पावर पांच, क्या जवाब आपको नहीं मिलेगा? मिलेगा। क्या मिलेगा? पांच तीन आठ फैक्टोरियल, थ्री फैक्टोरियल बाई पांच फैक्टोरियल। यह बिल्कुल आपको समझ में आ गया है, आया है कि नहीं, ये प्रतिक्रिया भी आप करेंगे। अब लेकिन यहां पर यह है कि ए और बी में डायरेक्ट रिश्ता है। अगर ये रेसिप्रोकल का रिश्ता होता तब क्या होता, इस पर हम अब करेंगे, और वहां पर आपका एक्स से वो डिपेंडेंट होगा कि इंडिपेंडेंट होगा, इसकी भी चर्चा करेंगे। आइए कुछ ऐसा क्वेश्चन हम लोग लेते हैं और यहां पर हम विचार करते हैं ए एक्स के पावर पी और यहां बी एक्स के पावर क्यू और इसका होल पावर एम। अब यहां पर तेरे को कोफिशिएंट निकालना है एक्स के पावर एम का, तो पहले हम बड़े तरीका से निकालने का प्रयास करेंगे और यहां पर वर्ड यूज होगा कास, यानी यहां पर अगर एम कॉम्बिनेशन आर में ऐसा होता तो यहां पर एक्स के पावर पी के पावर एम माइनस आर, क्योंकि यह रिजेक्शन होता है, और यहां पर एक्स के पावर क्यू के पावर आर।
अब यहां पर हम बात करेगा कि कोफिशिएंट इसका निकालना था x के पावर m का, तो अभी हम पावर पर ही केवल बात कर लेते हैं। तो इधर वाले को सॉल्व करेंगे, पीला कमांडो से सॉल्व करना होगा, तो यहां पर pm माइनस पीआर और माइनस क्यू आर और इधर x के पावर m है। अगर बेस सेम है और दोनों इक्वल है तो पावर भी सेम होगा, यानी यहां पर ये m ये n होना चाहिए। यानी यहां पर हम लोग हल करेंगे तो pn माइनस आर कॉमन ले लेंगे, p प्लस क्यू और यहां पर m, ये उधर चला गया, pn माइनस m p plus q, r बराबर pn माइनस m p प्लस q। यानी r का वैल्यू निकालना बिल्कुल आ गया है। R जब भी, भी होगा तो होल नंबर होगा। यानी आपको क्वेश्चन बनाने के लिए आपको अब कोई किताब की जरूरत नहीं, आप खुद किताब बन सकते हैं और क्वेश्चन को कर सकते हैं। आइए कुछ क्वेश्चन हम देखते हैं यहां पर। अब तुम्हारे पास इंडिपेंडेंट का भी बात करेंगे। अगर मान ली कि 2x के पावर 3 है और 5 यहां x के पावर 4 है और यहां पर आपका ये 14 दिया हुआ है और आपको इंडिपेंडेंट निकालना है, मतलब x के पावर 0, x के पावर आपका क्या हो गया, 0 हो गया। अब तुम्हारे पास इसको सॉल्व करना है तो r बराबर हम फॉर्मूला पहले बताए थे, 14 गुने 3 माइनस 0 और 3 प्लस 4, यानी हल कर दिया तो यहां 42 माइनस यानी यहां 6, यानी यहां पर 14 कॉम्बिनेशन 6। अब 2 के पावर 14 में से 6 गया तो 8 और यहां 5 के पावर 6। यह बात आपको क्लियर समझ में आ गया होगा कि नहीं आया? बिल्कुल इसकी प्रतिक्रिया करके बताएं। अगर सपोज करो कि यही क्वेश्चन में अगर मैंने पीला से यहां पर कोफिशिएंट पूछ दिया x के पावर माइनस सेवन का, तब आर बराबर क्या फॉर्मूला हो जाएगा, यहां चौदह गुने तीन माइनस सेवन है तो इधर प्लस सेवन और यहां उनचास बाई सेवन यानी सेवन, यानी यहां पर चौदह कॉम्बिनेशन सेवन और दो के पावर चौदह में से सात गया तो, और यहां पांच के पावर सात, ये आंसर हो गया। हम समझते हैं कि कोफिशिएंट निकालना बिल्कुल आसान से आप लोग ने सीखा है। अब इसमें हम लोग जो है और क्वेश्चन को करेंगे और पूरा डेप्थ नॉलेज आपको चाहिए तो आप हमारे यूट्यूब का सब्सक्रिप्शन ले लीजिए 89 का, या हमारे प्ले स्टोर पर, प्ले स्टोर पर आप जाइए, हमारा ऐप है सरदार पटेल SUPER30, उस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड कर करके आप वहां पर कर सकते हैं। आइए हम लोग देखते हैं और क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन करना अपनी तरीका। कभी-कभी यहां पर आईआईटी वाले क्वेश्चन कैसे पूछते हैं, आइए हम लोग देखते हैं कि आईआईटी ने इस पर क्वेश्चन कैसे पूछा। तो आईआईटी का क्वेश्चन को भी हम लोग सामना करेंगे और सहज तरीका से करेंगे, क्योंकि इतनी सहज तरीका से किया जाए ताकि कोई क्वेश्चन में रुकावट ना हो। तो यहां पर आपका एक क्वेश्चन है जो आईआईटी ने पूछा है, वह पूछा है a x square one by b x का होल पावर इलेवन, और इसमें कोफिशिएंट पूछा है कि क्या कोफिशिएंट होगा एक्स के पावर सेवन का, ये निकालने का है। और एक और प्रश्न है x minus one by b x square whole power eleven, इसमें कोफिशिएंट पूछा है एक्स के पावर माइनस सेवन का। फिर कह रहा है कि दोनों का कोफिशिएंट अगर इक्वल हो, दोनों का कोफिशिएंट, तो ए और बी के बीच में रिश्ता क्या होगा, यह बात को पूछा है। तो यहां पर रिश्ता के बारे में बात किया है, यानी आराम से हम लोग इसको कर सकते हैं। आइए देखते हैं क्वेश्चन को। पहला वाले को पहले हम सॉल्व करेंगे और रेड पेन का इस्तेमाल, यानी यहां पर हम पहले आर का वैल्यू निकालेंगे। ग्यारह दूना बाईस माइनस सात और दो एक तीन, यानी पंद्रह बटे तीन कट के क्या हो जाएगा पांच। इसका हम निकालेंगे तो ग्यारह एका ग्यारह प्लस सात आई तीन, अठारह बटे तीन छः, अब ये तुम्हारे पास आ गया। अब तुम्हारे पास इसको सॉल्व करोगे तो यहां ग्यारह कॉम्बिनेशन पांच, ए के पावर छह और वन बाई बी के पावर पांच, ये कोफिशिएंट हो गया इसका। और इसका कोफिशिएंट निकालेंगे तो ग्यारह कॉम्बिनेशन छह, ए के पावर पांच, वन बाई बी के पावर छह। अब प्रश्न में कह रहा है कि दोनों आपस में इक्वल है। प्रश्न में कह रहा है कि दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। अरे भाई इक्वल है तो सिंपल सी बात है ना, ग्यारह कॉम्बिनेशन फाइव ए के पावर सिक्स, वन बाई बी के पावर फाइव और ग्यारह कॉम्बिनेशन यहां सिक्स, ए के power five, one by B के पावर सिक्स। ए से आपका कट गया, ए वाला इसको एक बार में काटा और ए इसको काटा एक बार में, ए बराबर वन बाई बी हो गया, यानी ए बी बराबर क्या हो गया, वन। यानी यहां से आपको तीन प्रश्न पूछा गया, एक कोफिशिएंट निकालने का जो आराम से निकाल दिया, दूसरा प्रश्न पूछा गया कि अगर दोनों का कोफिशिएंट बराबर है तो आपका ए और बी के बीच में रिश्ता। यानी आप क्वेश्चन बनाते हो, चाहे वो NCERT का बनाओ, आर डी शर्मा का बनाओ, या एस के गोयल साहब का बनाओ, या एम एल अग्रवाल का बनाओ, यानी किसी भी बुक को अगर बनाते हैं तो सावधानी पूर्वक बनाना है। ऐसे अलजेब्रा का master blaster Hall and Knight का बुक बना सकते हो, यानी किसी भी बुक को बनाओगे तो पूर्ण रूप से जानकारी होना चाहिए। तो अगले बार में हम लेके आ रहे हैं ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट को लेके आ रहे हैं पार्ट फाइव में। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहे।